Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार बस कैट का एग्जाम आने ही वाला है। सो आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि वो क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको एग्जामिनेशन डे पे अपने साथ लेके जानी है और क्या-क्या चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं भूलनी है और क्या-क्या चीज़ें आप बिल्कुल नहीं लेके जा सकते। सब कुछ आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस भी मैं आपको आपके Admit Card से रिलेटेड बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी स्टडी बज ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, यहाँ पे आपको फ्री कैट के और MBA के मॉक्स एंड वीडियोस मिलते हैं। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम के ऊपर भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन। तो फ्रेंड्स सबसे पहला स्टेप है अपना, विच आई होप अभी तक आपने कर ही लिया होगा, नहीं करा तो ये आपको अभी ही कर लेना है कि आपको आईआईएम की वेबसाइट के ऊपर जाना है जहां से आपने फॉर्म भरा था। लिंक नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी दिया हुआ है, वहां पे आपको जाना है, वहां पे आपको अभी ही लॉगिन कर लेना है और अपना Admit Card डाउनलोड कर लो एंड प्रिंट कर लो। ये अभी करने के लिए इसलिए कह रहा हूं क्योंकि लास्ट टाइम पे होता क्या है, बच्चे समटाइम्स अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड भूल जाते हैं और फिर उनको प्रॉब्लम आती है कि सर हम लॉगिन कैसे करें। तो प्लीज इसको आज ही करके रख लो। अपना Admit Card जो हॉल टिकट है आपकी, इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा कि कॉमन एडमिशन टेस्ट 2021 Admit Card आपको देखने के लिए मिलेगा। यहां आपकी एक फोटोग्राफ होगी, यहां आपके एक सिग्नेचर होंगे। आप चेक कर लो आपके फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर सही है, आपके name, application number, date of birth, category, PWD, emergency contact और बाकी सारी डिटेल्स बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए। इसी के साथ आपको एक काम और करना है कि यहाँ पे एक और कॉलम बना है जहां पे आपको अभी ही अपनी फोटो एक पेस्ट कर देनी है, पासपोर्ट साइज फोटो। तो जो ये वाली फोटो आपने अपलोड करी है इसी की ही कॉपी आपको यहाँ पे पेस्ट कर देनी है और वो जाने से पहले ही आपको पेस्ट करनी है। यहाँ पे आपको सिग्नेचर का भी एक कॉलम दिया है, लेकिन ये सिग्नेचर अभी नहीं करने आपको, ये सिग्नेचर आपको एग्जामिनेशन हॉल के अंदर और इन्विजिलेटर के सामने करने हैं, तो प्लीज इसको अभी मत करिएगा। बच्चे यहाँ पे भी साइन कर देते हैं फिर प्रॉब्लम होती है, तो इसको साइन अप इन्विजिलेटर के सामने करोगे। उसके बाद आपको सारी की सारी इंस्ट्रक्शंस बहुत केयरफुली रीड करनी है जब आप इसको डाउनलोड कर लो। आपको 13 पॉइंट्स दिए गए हैं, एक भी पॉइंट आपको मिस नहीं करना। और दूसरे पेज पे आप इसको प्रिंट करोगे, अलग-अलग पेजेस पे प्रिंट करना, बिकॉज सेल्फ डिक्लेरेशन आपसे बाहर ही रखवा लेते हैं, तो इसके बारे में भी मैं कंप्लीट डिटेल्स अभी आपको बताऊंगा। और सेकंड पेज पे भी कोविड रिलेटेड गाइडलाइंस आपको 10 कुछ पॉइंट्स बताए गए हैं। ये कोई ऑप्शनल नहीं है, ये मैंडेटरी होते हैं पढ़ने और फॉलो करने, तो इनको भी डेफिनेटली पढ़ के आपको जरूर फॉलो करना है। एंड हो सके तो Admit Card की एक के बजाय आप 2 कॉपीज निकाल के रख लेना, बिकॉज होता क्या है लास्ट टाइम पे कभी-कभी समटाइम्स एक कॉपी मिसप्लेस हो जाती है और आपके पास टाइम नहीं होता प्रिंट निकलवाने का। तो अगर आपके पास एक बैकअप कॉपी होगी तो आपको एग्जामिनेशन डे के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
आप ही का ही बेनिफिट है और हो सके तो कलर्ड निकलवा के रख लेना, ज्यादा बेनिफिट रहता है। लेकिन अगर आप ब्लैक एंड व्हाइट भी निकलवाते हो तो उससे भी कोई बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, प्रेफरेंस कलर्ड की होनी चाहिए। उसके बाद क्या-क्या चीजें आपको चाहिए, सबसे पहले तो जो मैंने आपको बताया कि एक फोटोग्राफ आपको चाहिए पेस्ट करने के लिए और वो सेम फोटोग्राफ होनी चाहिए जो आपके फॉर्म के ऊपर है और इसको आपको अभी ही पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको अपना एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेके जाना है एग्जामिनेशन डे वाले दिन। वो आपका पैन कार्ड हो सकता है, आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, वोटर आईडी हो सकता है, पासपोर्ट हो सकता है। सबसे कॉमन और इजीली जो बेस्ट है वो है आधार कार्ड। हर बच्चे के पास अपना आधार कार्ड होता है, आधार कार्ड ही सब ज्यादातर दिखाते हैं। आपका ई आधार भी हो सकता है, राशन कार्ड भी हो सकता है, या अगर इनमें से कोई भी चीज आपके पास नहीं है तो आइडेंटिफिकेशन एफिडेविट भी हो सकता है जो कि Admit Card के साथ आपको चाहिए होगा। उसके बाद इन्होंने आपको बोला है और डेफिनेटली आपको रख भी लेना चाहिए, आपके पास मास्क तो हर बच्चे के पास होता ही है, ग्लव्स भी आपको रख लेने चाहिए, एक पेयर डिस्पोजेबल, हैंड सैनिटाइजर की बोतल आपको अपनी लेके जानी है एंड ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल आपको अपनी ही लेके जानी है। वहां पे हो सकता है आपको पानी पीने का इंतजाम ना हो तो अपनी ही वाटर बॉटल आपको कैरी करनी है। इस बार इंस्ट्रक्शंस के अंदर इन्होंने पेन लाने के लिए नहीं बोला है, 2020 में इन्होंने बच्चों को अपने अपने पेन लाने के लिए भी बोला था, लेकिन यहाँ पे इस बार इन्होंने लिखा है कि राइटिंग पैड और pen for rough work centre he provide करेगा। But I will suggest you कि आप जो सिंपल पेन होते हैं, बॉल पॉइंट पेन, दो पेन अपने साथ ले जाना। अगर वहां पे मिले तो वेल एंड गुड है, और अगर ना मिले तो आपके पास आपका पेन होना चाहिए ताकि आपको किसी से मांगने की जरूरत ना पड़े। ये आप रख के ले जाना, अगर अलाउ हो तो आप ले जा सकते हो, अगर अलाउ ना हो तो आप इसको सेंटर के बाहर अपने बैग में छोड़ सकते हो। उसके बाद जो भी आपका गेट क्लोजिंग टाइम है, मान लीजिए आपका जो भी स्लॉट है, first slot, second slot, third slot, उससे कम से कम नहीं तो 30 मिनट्स पहले पहुंच जाना। 30 मिनट्स में कम से कम कह रहा हूं, हो सके तो इससे ज्यादा पहले ही पहुंच जाना, because benefit रहता है, because examination centre के बाहर भीड़ भी होती है, पार्किंग की प्रॉब्लम भी होती है, और भी कई तरीके की प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस, आपको ट्रैफिक रश कुछ भी मिल सकता है। तो अगर आप 30 मिनट्स पहले पहुंच जाओगे तो आप एक काम एंड कूल कंपोज माइंड के साथ अपने एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर एंटर हो सकते हो। एंड ऐसा सजेस्ट किया जाता है कि भाई एग्जामिनेशन सेंटर की जो लोकेशन है उसके साथ फैमिलियर होके रहना। अगर आपको पता है वो कहाँ पे है तो वेल एंड गुड है, अगर नहीं पता और कहीं आपके घर से दूर है तो आप एक दिन पहले जाके विजिट कर सकते हो ताकि आप फैमिलियर हो जाओ कि एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, ताकि आप एग्जामिनेशन डे वाले दिन ना ही लेट हो और ना ही आपको लोकेशन ढूंढने में आपका कोई टाइम वेस्ट हो। तो ये आपके लिए ऑप्शनल है, अगर आप जाके चेक करके आ सकते हो लोकेशन तो आपके लिए बेटर रहेगा। उसके बाद क्या-क्या चीजें जो बिल्कुल भी अलाउड नहीं होती और जो आपको बिल्कुल नहीं लेके जानी, सबसे पहले तो होते हैं बैग्स।
सब बच्चे अपने अपने बैग्स लेके आए होते हैं। कुछ सेंटर्स में बैग रखने का प्रोविजन होता है, कुछ सेंटर्स में पैसे लेके बैग रखने का प्रोविजन होता है, कुछ सेंटर्स में बैग रखने का प्रोविजन ही नहीं होता। तो बेस्ट तो यही रहेगा कि आप किसी भी तरीके का अगर बैग कैरी ना करो तो बेटर रहेगा, और अगर आप कैरी कर रहे हो तो आपको उसको कहीं ना कहीं अरेंज करना पड़ेगा। सेंटर के बाहर रखवाया भी जा सकता है, नहीं भी रखवाया जा सकता। किसी भी तरीके का कोई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट हो, मोबाइल फोन हो, स्मार्ट वॉच हो, सिंपल वॉच हो, सिंपल वॉच भी अलाउड नहीं है। Calculator, stationery items, papers, wallet, goggles, किसी भी तरीके की ज्वेलरी जिसमें किसी भी तरीके का मेटल है वो अलाउड नहीं होगा आपको सेंटर के अंदर। तो आपको ये बिल्कुल भी नहीं लेके जाना, ना ही आपको अपना कोई रफ पेपर और पेजेस और कुछ भी लेके जाने। अगर आप अपने व्हीकल से जा रहे हो और अगर आपकी कार रिमोट कंट्रोल्ड वाली होती है, जो रिमोट कंट्रोल की स्मार्ट की होती है, तो उसको भी सेंटर के अंदर अलाउ नहीं किया जाता। इसको भी आपको कहीं बाहर रखवाना पड़ेगा, चाहे आप इसको अपने बैग में डाल के कहीं रखोगे या किसी भी और तरीके से कोई और वहां पे प्रोविजन है तो वहां पे आपको रखवानी पड़ेगी, क्योंकि remote control car keys allowed नहीं होती। इसके साथ साथ बेल्ट्स भी अलाउड नहीं होती, क्योंकि किसी भी तरीके का मेटल ये अलाउ नहीं करते। तो हाँ, आपको हो सकता है अपनी बेल्ट भी उतार के बाहर रखनी पड़े, अपना वॉलेट भी आपको बाहर ही छोड़ना पड़ेगा। उसके बाद शूज, फुटवियर्स, अगर इसके अंदर थिक सोल्स हैं या गारमेंट अगर आप कुछ ऐसा पहन के जा रहे हो जिसमें लार्ज बटन्स है तो वो भी अलाउ नहीं किए जाएंगे, तो उससे आपकी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो सिंपल तरीके के शूज या फुटवियर्स और सिंपल तरीके के गारमेंट्स पहन के जाना, ताकि किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम आपको फेस ना करनी पड़े। एग्जामिनेशन खत्म होने से पहले आप सेंटर को छोड़ के नहीं जा सकते, चाहे आपका एग्जाम खत्म ही क्यों ना हो गया हो। और एक बार गेट क्लोजिंग हो गई तो उसके बाद आप एंटर नहीं कर सकते। तो इसीलिए मैंने कहा है कि भाई at least thirty to forty five minutes gate closing time से पहले पहुंच जाना। और ये भी इन्होंने मेंशन किया है कि बाहर लिस्ट नहीं लगी होगी कि किस बच्चे का क्या सीटिंग प्लान है, वो आपको बता दिया जाएगा जब एक बार आप एंटर कर दोगे और आपका Admit Card और फोटो आइडेंटिफिकेशन प्रूफ की वेरिफिकेशन हो जाएगी, उसके बाद आपको बता दिया जाएगा। तो अगर आपके सेंटर के बाहर लिस्ट लगी है तो वेल एंड गुड है, इन केस नहीं लगी है तो कोई घबराने की बात नहीं है, आपको अंदर जाके भी उस लिस्ट मिल जाएगी आपको और आपकी सीट नंबर और आपको लैब नंबर बता दिया जाएगा। इसके बाद friends Covid self declaration form आपको पहले ही भर के जाना है, जिसको आप सेपरेट पेज पे प्रिंट करके रखोगे। आपको सारी की सारी डिटेल्स बतानी है कि आपको कफ है, रनी नोज है, आप वैक्सीनेटेड हो या नहीं हो, फर्स्ट डोज से सेकेंड डोज से, किसी तरीके का फीवर या ब्रीदिंग प्रॉब्लम है, और आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है, अपनी एप्लीकेशन नंबर लिखनी है, डेट ऑफ एग्जाम आप लिखोगे 28 नवंबर 2021, टेस्ट सेंटर जो है आपका जो मेंशन्ड है आपके Admit Card के ऊपर वो लिखोगे और यहाँ आप सिग्नेचर करोगे। जनरली ये कोविड डिक्लेरेशन फॉर्म आपसे गेट पे ही ले लिया जाता है तो आप इसको पहले से ही फिल करके लेके जाइएगा ताकि आप गेट पे इसको दे सको। तो फ्रेंड्स ये थी कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एग्जामिनेशन डे से रिलेटेड की क्या क्या चीजें आप लेके जा सकते हो, क्या क्या चीजें अलाउड है और क्या क्या चीजें बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। इन चीजों का बिल्कुल डेफिनेटली ध्यान रखिएगा because otherwise आपके लिए कोई ना कोई ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं एग्जामिनेशन सेंटर वाले दिन। और भूल के भी Admit Card मत भूलिएगा। हर साल हम बच्चे देखते हैं जो सेंटर पे पहुंच जाते हैं और कहते हैं हाँ मैं अपना Admit Card ही लाना भूल गया, फिर वहां पे वो किसी साइबर कैफे को ढूंढ रहे होते हैं। तो प्लीज इन चीजों का बहुत ध्यान रखिएगा, सारी की सारी चीजों को एक रात पहले ही अरेंज करके रख लीजिएगा ताकि एग्जामिनेशन डे वाले दिन आपको किसी भी तरीके की कोई चीज को ढूंढने की जरूरत ना पड़े। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज के वीडियो के अंदर। पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। अगर आपको पेन ड्राइव कोर्स में या टेस्ट सीरीज में एनरोल करना है तो ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएंगी। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.